तो जी राम राम सही भाई को क्या हाल है भाई आप सबके उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। महिंद्रा अपनी माइक्रो एसयूवी के ऊपर काम कर रहा है दोस्तों, और महिंद्रा 2023 में XUV200 को लॉन्च कर देगा, जो कि उसकी पहली माइक्रो एसयूवी होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज हम XUV200 के बारे में बात करने वाले हैं। गाड़ी कब लॉन्च होने वाली है, कब तक इस गाड़ी का प्राइसिंग आने वाली है और इस गाड़ी का कंपटीशन किन किन गाड़ियों से होने वाला है। तो XUV200 Mahindra की एक माइक्रो एसयूवी रहने वाली है, जो कि आपको दोस्तों टाटा की पंच और मारुति की इग्निस जैसी गाड़ियों को कम्पीट करने वाली है। तो काफ़ी छोटी गाड़ी होने वाली है, चार मीटर से अंदर की गाड़ी एसयूवी होने वाली है। हालाँकि हाइट इस गाड़ी की ऊँची होने वाली है, जितनी टाटा पंच के आसपास की हाइट है उस उतनी उस गाड़ी की हाइट होने वाली है। ये मान करके चलो K U V one double O का एक नया अवतार है, जो कि X U V two double O के नाम से लॉन्च होने वाला है। ये गाड़ी आपको K U V one double O और X U V three double O के बीच के सेगमेंट में आने वाली है। इस गाड़ी में ये मान करके जो दोस्तों महिंद्रा ने सेफ्टी के ऊपर भी काम करा है और इस गाड़ी के इंजन की जो परफॉर्मेंस है उसके ऊपर भी काम करा है। अब लॉन्चिंग की बात करें तो ये गाड़ी आपको 2023 के एंड तक लॉन्च कर दी जाएगी, क्योंकि महिंद्रा काम कर रहा है इसके ऊपर। महिंद्रा ने अपनी काफ़ी बड़ी गाड़ियाँ लॉन्च करी है, Scorpio, Thar, X U V seven double O, लेकिन अब टाइम आ गया महिंद्रा अपनी एक छोटी माइक्रो एसयूवी निकालने का, जो कि X U V two double O के रूप में आपको मिलती हुई दिखाई देने वाली है। अब ये मानकर चलो फ्रंट से आप देख सकते हैं गाड़ी बहुत ही अच्छी खासी प्रोफाइलिंग होने वाली है, क्योंकि लोगों को पसंद आएगी। कम बजट में आपको एक अच्छी पावरफुल एसयूवी मिलने वाली है। इंजन इसमें आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का डीजल इंजन आने वाला है। पेट्रोल इंजन इसमें आपको 110 पीएस की पावर देगा और डीजल इंजन आपको अच्छी खासी माइलेज देने वाला है, जो कि 25 से 27 तक की माइलेज आपको मिलने वाली है। और ये दोनों इंजन आपको 5 स्पीड का मैनुअल और 6 स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ मिलने वाले हैं। सेफ्टी की बात करें तो सेफ्टी में इसमें आपको छः एयरबैग मिलने वाले हैं, front two disc brake, traction control मिलने वाला है, इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल मिलने वाली है, इसमें आपको एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम मिलने वाला है, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट मिलने वाली है और काफ़ी सारे अच्छे सेफ्टी फीचर दिए जाएंगे। महिंद्रा की गाड़ी है तो सेफ्टी की तो आपको कोई दिक्कत होने ही नहीं वाली है, आपको पता ही है। अभी ये गाड़ी आपको पेट्रोल और डीजल में मिलने वाली है, लेकिन आने वाले टाइम में ये गाड़ी आपको इलेक्ट्रिक में भी दिखाई देने वाली है, क्योंकि मारुति की तरह महिंद्रा भी अपने दोस्तों इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर ध्यान देगा, जिस तरीके से मारुति ध्यान दे रहा है। बाकी इसमें फ़ीचर्स की बात करें, फीचर भी अच्छे खासे मिलने वाले हैं। हेड अप डिस्प्ले मिलने वाली है, एट इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिलने वाला है, मोड्स मिलने वाले हैं, ड्राइविंग मोड्स अलग अलग, और भी काफ़ी सारे अच्छे फीचर्स मिलने वाले हैं। फ्रंट पे भी आपको इसमें आपको सेंसर्स मिलने वाले हैं, उसी के साथ साथ रियर में भी सेंसर्स मिलने वाले हैं, जो कि कैमरे के साथ आने वाले हैं। हीटेड मिरर्स मिलने वाले हैं इसमें आपको, तो काफ़ी सारे अच्छे फीचर मिलने वाले हैं। ये मान करके चलो बजट में आपको अच्छे खासे फीचर वाली गाड़ी मिलने वाली है, जैसे कि टाटा की टाटा ने निकाली अपनी पंच, कम पैसों में एक एसयूवी वाली गाड़ी निकाली है, उसी तरीके से महिंद्रा अपनी कम पैसों में एक एसयूवी वाली गाड़ी और पावरफुल गाड़ी निकालने वाला है, जिसमें आपको परफॉर्मेंस और सेफ्टी दोनों ही आपको भरपूर मिलने वाली है। प्राइसिंग की बात करें तो इस गाड़ी का जो प्राइस होने वाला है वो ये मान करके चलो आप आठ से साढ़े आठ लाख रुपए के आसपास इस गाड़ी का जो प्राइस आपको मिलने वाला है। दस लाख से कम ही इस गाड़ी का प्राइस होगा जहाँ तक है महिंद्रा, क्योंकि बाकी तभी पता चलेगा जब ये गाड़ी ऑफिशियली रिवील कर दी जाएगी, जो कि 2023 के एंड तक, यानी कि इस साल के एंड तक महिंद्रा जहाँ तक है इस गाड़ी को लॉन्च कर देगा। बाकी आपको कैसी लगी गाड़ी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर यहाँ तक देखिए तो लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर जाना, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर ऐसे ही मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।